नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे ये जो दलबदल विरोधी कानून, इसमें जो कमियां हैं उन कमियों को कैसे दूर किया जाए। फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम ये सीखेंगे कि दलबदल विरोधी कानून एटलीस्ट है क्या, यानी Anti-Defection Law ये क्या होता है, और फिर इसके बारे में बात करेंगे कि इसमें क्या-क्या कमियां आ गई हैं और इन कमियों को कैसे दूर किया जाएगा। तो स्टेप बाय स्टेप इन तमाम बातों को हम इस वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं। पीडीएफ के लिए इंफॉर्मेशन दे देता हूं, टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। अब बात करें दलबदल विरोधी कानून की। देखिए, जो उपराष्ट्रपति हैं हमारे, यानी Vice-President वेंकैया नायडू जी, उन्होंने कहा कि जो मौजूद दलबदल विरोधी कानून है उनमें बहुत सारी कमियां आ गई हैं। बहुत टाइम पहले बनाए थे ये कानून और आज की डेट में 2022 के अंदर हम हैं और आज की डेट में बहुत सारी कमियां आ गई क्योंकि इसके अंदर कोई सुधार नहीं हुआ है। तो इन कमियों को दूर करने का समय आ गया है। कमियों को कैसे दूर किया जाएगा? संशोधन यानी अमेंडमेंट करके। अब फिलहाल अमेंडमेंट पे तो बाद में जाएंगे, बात कर लेते हैं दलबदल विरोधी कानून ये है क्या। देखिए, दलबदल विरोधी कानून संसद या विधानसभा सदस्यों को एक पार्टी से दूसरी पार्टी में शामिल होने पर दंडित करता है। मतलब कि किसी व्यक्ति ने ए पार्टी के ए पार्टी में वो शामिल हुआ और इस ए पार्टी का कोई चुनाव चिन्ह था और यहां पर चुनाव चिन्ह पर ये इलेक्शन लड़ा और ये इलेक्शन जीत गया। यहां पर ए पार्टी में इसको कोई मंत्री पद नहीं मिला, इसने सोचा मैं बी पार्टी में चला जाता हूं और बी पार्टी में जाकर मुझे क्या है, मंत्री पद मिल जाएगा या मुझे फाइनेंशियल मुना मतलब फाइनेंशियल लाभ होगा। तो यहां पर अपना फायदा देखते हुए वो ए पार्टी को छोड़कर बी पार्टी में चला जाता है। अब ये चीज जो है वो एक तरीके से गलत है क्योंकि वो लड़ा तो ए पार्टी पे, यानी ए पार्टी ने अपना चुनाव चुनाव चिन्ह दिया, सब कुछ ए पार्टी ने था, नाम भी ए पार्टी का ही था। तो यहां पर यह चीज रोकने के लिए दलबदल विरोधी कानून लाए गए थे। क्लियर? यहां पर संसद ने 1985 में 10वीं अनुसूची यानी टेंथ शेड्यूल के अंदर क्या था, संविधान में इस दल बदल को जोड़ा था। इसका उद्देश्य यह था कि जो दल बदलने वाले जो विधेयक हैं, जो यानी पार्टी को जो चेंज करने वाले जो विधायक हैं, उनको एक तरीके से हतोत्साहित, उनके अंदर यह डर डाला जाए कि भाई आप सरकार को स्थिरता में नहीं लाने दे रहे हो, क्योंकि आपका क्या सोच रहे हो कि मैं ए पार्टी में चला, मैं बी पार्टी में चला जाता हूं, कोई सी पार्टी है तो कहेगी कि मैं आपको ज्यादा बढ़िया मंत्री पद दूंगा तो आप सी पार्टी में चले जाओगे। ऐसे ही पार्टी के अंदर आप चलते रहोगे तो यहां पर सरकारों में स्थिरता नहीं आएगी। तो स्थिरता यानी स्टेबिलिटी लाने के लिए दल बदल विरोधी कानून लाए गए थे। देखिए, 10वीं अनुसूची में जिसे दल बदल विरोधी अधिनियम के रूप में जाना जाता है, फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट है, फिफ्टी सेकेंड पूछा जा सकता है कि एग्जाम में कौन से संविधान संशोधन के द्वारा दलबदल विरोधी कानून यानी Anti-Defection Law को मतलब लाया गया था। तो फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट हुआ था नाइनटीन फिफ्टी फाइव, 1985 के माध्यम से संविधान में इसको शामिल किया गया था। और यह किसी अन्य राजनीतिक दल में दल बदल के आधार पर निर्वाचित सदस्यों को अयोग्यता के लिए प्रावधान निर्धारित करता है। अब इसमें क्या हुआ, 1985 में जब इसको ऐड कर दिया गया, अब कोई व्यक्ति जो ए पार्टी से चुनाव लड़ा उसको बी पार्टी में वो अगर वो चला जाता है तो उसको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। अब वो एमपी या एमएलए माना नहीं जाएगा अगर उसने अपनी पार्टी चेंज कर ली। ये एक की बात हो रही है, यानी पर्टिकुलर एक इंडिविजुअल की बात हो रही है। इसके अंदर भी कुछ कमियां हैं, अभी हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे। अब बात करें ये लाया क्यों गया था। देखिए 1967 की बात है। 1967 के जब जो जनरल इलेक्शन हुए थे उसके बाद जो हमारे देश के अंदर जो राज्य सरकारें थी वो धड़ाधड़ गिरने लग गई थी, क्योंकि काफी सारे जो विधायक थे वो एक पार्टी से दूसरी पार्टी में जंप कर रहे थे, जिसके कारण क्या था कि इंस्टेबिलिटी हो गई थी जो स्टेट गवर्नमेंट है उनके अंदर। और इस चीज को रोकने के लिए यहां पर इन चीजों को इंट्रोड्यूस किया गया था। जब जरूरत पड़ी तभी चीजों को लाया जाता है, पहले नहीं था, जरूरत आई तभी इस चीज को लाया गया। क्लियर। अब हालांकि जो सांसद है, जो विधेयक है, वो एक एक करके नहीं जा सकते, एक समूह में जा सकते हैं। बोले तो भाई आप अकेले मत जाओ, मतलब कि ए पार्टी का कोई सदस्य है, एक सदस्य है, वो चाहता है कि मैं बी में जाना चाहता हूं, अगर मैं बी में गया तो भी मुझ पे Anti-Defection Law लग जाएगा और मेरी सदस्यता है जो मैं यानी एमपी हूं या एमएलए हूं वो रद्द हो जाएगी, मैं डिस्क्वालीफाई हो जाऊंगा, तो भाई मुझे तो मैं नहीं जा सकता। तो एक काम करता हूं, मैं अपने साथ कुछ और विधायकों को या मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को मैं ऐड कर लेता हूं। तो यहां पर क्या था, इसने सोचा कि मैं कुछ और को लेके आता हूं, तो इनकी कुछ संख्या निर्धारित की गई कि आप कुछ ग्रुप में जा सकते हो, आप कुछ ग्रुप में जा सकते हो। अब वो ग्रुप कितना होता है, 1985 में इसको डिसाइड किया गया था कि ए पार्टी के कुछ सदस्य, मान ले यहां पर 60 सदस्य जो थे यहां पर चुनकर आए थे। अब इन 60 सदस्य में से अगर एक तिहाई सदस्य जाना चाहते हैं तो वो जा सकते हैं, उनके ऊपर ये Anti-Defection Law नहीं होगा। यानी 20 सदस्य अगर जाना चाहें, वो बी में शामिल होना चाहें तो वो जा सकते हैं, उनके ऊपर Anti-Defection Law लागू नहीं होगा, उनकी सदस्यता रद्द नहीं होगी। अब बाद में धीरे धीरे पता चला यार Anti-Defection Law, ये जो 20 सदस्य हैं ये तो आसानी से, यानी जो वन थर्ड क्राइटेरिया ये तो आसानी से पूरा कर रहे हैं। तो नाइंटी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट हुआ 2003 के अंदर, उसके अंदर ये जो क्राइटेरिया था वन थर्ड का, इसको बदलकर टू थर्ड कर दिया गया। यानी अब माने कि अगर 60 सदस्य हैं, टू थर्ड सदस्य यानी 40 सदस्य अब जाएंगे तभी उनके ऊपर Anti-Defection Law लागू नहीं होगा, वरना अगर 39 गए तो लागू हो जाएगा। तो ये बात थी, क्लियर। तो इन चीजों को आपको ध्यान रखना है। 1985 में यह लागू किया गया था, नाइंटी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट हुआ था 2003 में, उसके अंदर जो क्राइटेरिया है वन थर्ड से चेंज करके टू थर्ड कर दिया गया है। ओके, यानी ग्रुप में जाइए, अकेले मत जाइए। अगर मतलब यही एक तरीके से ये सबसे बड़ी कमी है। आप तो यहाँ पर हतोत्साहित की बात करते हो ना कि एक एक बंदा नहीं जाना चाहिए, हम स्टेबिलिटी लाना चाहते हैं, लेकिन यहाँ पर एक तरीके से तो आपने कोई ना कोई तो लूप होल छोड़ दिया ना। लूप होल ये है, आप एक ग्रुप में चले जाइए, अब ग्रुप में चले जाने से तो फर्दनी सरकार गिर जाएगी यहाँ पर। तो कहीं ना कहीं ये एक सबसे बड़ी कमी यहाँ पर निकल कर आ रही है। और इस प्रकार क्या है, अब कोई व्यक्ति माने कि वो किसी दूसरी पार्टी में चला जाता है तो उसकी सदस्यता अगर रद्द हो जाती है, मतलब वो अब एमपी या एमएलए नहीं रहते, तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो इलेक्शन नहीं लड़ सकता, वो इलेक्शन लड़ सकता है उसी सीट पर, या कहेंगे किसी भी सीट पर, किसी भी राजनीतिक दल से वो चुनाव लड़ सकते हैं। इस चीज को ध्यान रखना है। अब दल बदल के आधार पर अयोग्यता यानी उसको डिस्क्वालीफाई करना, इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन है उनका निर्णय कौन लेगा? वो सदन के सभापति या अध्यक्ष, इनके पास भेजा जाता है और यही सदस्य मतलब यही मतलब यहाँ पर निर्णय लेते हैं। अब जो इन्होंने निर्णय लिया, अब ऐसा नहीं है कि इन्होंने निर्णय ले लिया किसी को डिस्क्वालीफाई कर दिया, अब डिस्क्वालीफाई करने के बाद वहां पर उसके पास वो सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में नहीं जा सकते हैं, बेशक जा सकते हैं, उनके ऊपर यहां पर लिखा गया है ना न्यायिक समीक्षा यानी जुडिशियल रिव्यू किया जाएगा। अगर वो गलत तरीके से किया गया है तो सुप्रीम कोर्ट इस चीज को रद्द भी कर सकती है, हाई कोर्ट इसको रद्द भी कर सकते हैं। इस चीज को ध्यान रखना अपने को। हालांकि कानून एक तरीके से सबसे बड़ी कमी आ रही है, कानून एक समय सीमा प्रदान नहीं करता, मतलब कि ये निर्धारण करना कि भाई ये अयोग्य है या नहीं है, इसके ऊपर कार्रवाई अभी भी चल रही है, ये चीजें चल रही हैं अभी, और यहाँ पर कोई समय सीमा नहीं दी गई है, मतलब इसे एक में एक दिन भी लग सकता है, तीन साल भी लग सकते हैं। तो ये काफी बड़ी कमी यहाँ पर निकल के आ रही है कि आप टाइम, एक टाइम फ्रेम तो डिसाइड करिए कि भाई आपको अगर बताना है कि डिस्क्वालीफाई करना तो एक टाइम फ्रेम के अंदर उन चीजों को करिए। ये सबसे बड़ी कमी यहां पर निकल के आ रही है। अब अयोग्यता का आधार, कब कोई जो डिस्क्वालीफाई होना चाहिए कोई मेंबर, तो वो कैसे हो सकता है, यानी अयोग्यता। एक तो ये कि वो खुद अपनी इच्छा से इलेक्टेड मेंबर जो है वो अपनी इच्छा से मेंबरशिप किसी पॉलिटिकल पार्टी की छोड़ना चाहे वो छोड़ सकता है वहां पर। एक तो ये चीज बिल्कुल अपनी इच्छा से वो जाना चाहे जा सकता है। दूसरी बात ये, अगर कोई पार्टी है, माने ए पार्टी है, अब इस पार्टी ने किसी बात के ऊपर अपना वोट देना है, अब इस बात के ऊपर अपनी हाँ मिलानी है, और इस पार्टी में से कोई व्यक्ति, कोई मेंबर जो है वो ना कह रहा है, मतलब कि वोट करते वक्त इसने कह दिया नहीं, तो यहां पर ये एक तरीके से पार्टी के विरुद्ध में चला गया, और या फिर उसने ना ना तो हाँ बोली ना तो ना बोली, और वो एक तरीके से दूर हो गया, मतलब अनुपस्थित हो गया, एक ये चीज, तो यहां पर उसको डिस्क्वालीफाई कर सकता है। अगर हाँ कोई रीजन है वो नहीं आ पा रहा कोई का, तो वहां पर वो बताना जरूरी है उस पार्टी के, जहां पर जो भी उस पार्टी का जो लीडर है जिसके बारे में यहां पर पावर दी गई है, अथॉरिटी है, उसको बताना जरूरी है। अगर वो पंद्रह दिन के अंदर कहे कि भाई मैं पंद्रह दिन के अंदर कोई वोटिंग होने वाली है तो पंद्रह दिन के अंदर इस डेट, इस पंद्रह दिन में वो कोई भी बहाना या कोई भी रीजन नहीं दे सकता। इस पंद्रह दिन से पहले पहले उनको ये बातें बोलनी होंगी। अब यहां पर यदि कोई निर्दलीय निर्वाचित होता है, मतलब कि कोई किसी पार्टी पे नहीं, अपने दम पे वो इलेक्शन लड़ा और वो जीत गया, अब वो किसी दूसरी पार्टी में अगर शामिल होता है तो यहां पर क्या है, उसकी सदस्यता रद्द कर दी जाएगी। एक तो चीज ये होगी। अब कोई छह महीने की समाप्ति के बाद कोई मनोनीत यानी जो नॉमिनेटेड सदस्य है किसी राजनीतिक दल में शामिल होते हैं तो उसकी सदस्यता भी रद्द कर दी जाएगी। तो ये चीजें हो जाती हैं हमारे सामने जो ग्राउंड्स ऑफ डिस्क्वालिफिकेशन है। अब दल बदल विरोधी कानून से संबंधित जो इश्यू हैं उनके बारे में बात करते हैं। अब देखिए, जो प्रतिनिधि और संसद लोकतंत्र को कमजोर करना, ये काफी एक इंटरेस्टिंग और एक सीरियस इशू है। देखिए, दल बदल विरोधी कानून के लागू होने के बाद क्या हुआ, संसद या विधेयक, सांसद या जो विधेयक है वहां पर पार्टी के निर्देशों का पूर्ण रूप से पालन करना होता है। अगर उन्होंने नहीं किया तो वो डिस्क्वालीफाई कर देंगे उनको, जो एमपी है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है या फिर एमएलए, उनको हटा दिया जाएगा, उनकी सदस्यता रद्द कर दी जाएगी वहां पर। अब इससे क्या हो रहा है, यह उन्हें किसी मुद्दे पर अपने निर्णय को सही ढंग से वो पेश नहीं कर पाते। अब वो कोई खुश है, वो अपना निर्णय अगर देना चाहते हैं तो वो उसको ऐसा स्वतंत्रता उनके पास नहीं रहती है, जिससे क्या है, एक जो प्रतिनिधि लोकतंत्र जो है वो कमजोर हो रहा है। काफी एक बहुत बहुत ज्यादा एक हम कह सकते हैं कि सीरियस इशू है, जो प्रतिनिधि लोकतंत्र इसका कमजोर होता है इस डिफिक्शन, Anti-Defection Law के कारण। अब यहां पर अध्यक्ष की विवादास्पद भूमिका, यहां पर कंट्रोवर्शियल रोल ऑफ स्पीकर, ये बात बोली जा रही है। कंट्रोवर्शियल कैसे है? देखिए, दल बदल विरोधी मामलों में यहां पर सदन के जो अध्यक्ष हैं या स्पीकर हैं, उनकी कार्यवाही की कोई सीम, समय सीमा यहां पर स्पष्ट नहीं है। कहीं कहीं पर ये छह महीने, तीन साल भी लग जाते हैं। कुछ मामलों में तो इतनी ज्यादा टाइम लग जाता है कि एक तरीके से जो उसका टर्म ही समाप्त हो जाती है, उसके बाद वहां पर निपटाए जाते हैं। तो ये काफी बड़ा एक कंट्रोवर्शियल इशू आ जाता है। एक टाइम फ्रेम तो यहाँ पर डिसाइड किया जाना चाहिए एटलीस्ट। इसके बाद विभाजन की कोई मान्यता नहीं है, विभाजन यानी स्प्लिट नहीं हो सकते। मैंने आपको कहा ना, नाइंटी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट के बाद क्या था, टू थर्ड यहां पर क्राइटेरिया रख दिया गया था। अब टू थर्ड अगर कोई मतलब सदस्य जो हैं किसी पार्टी में, ये ए पार्टी से थे, वो बी पार्टी में जाना चाहते हैं, वो जा सकते हैं। यहां पर मर्ज की बात की गई है, आप विलय कर सकते हो, मर्ज कर सकते हो। ये नहीं है कि बी सदस्य अलग होकर कोई स्प्लिट हो जाए, ये नहीं होगा। आपको अगर अलग हो रहे हो तो किसी पार्टी में शामिल होना होगा, ये बात यहां पर बोली गई है। क्लियर हो गया।
चुनावी जना जनादेश का उल्लंघन, ये मुझे काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग एक पॉइंट लगा कि जो दल बदल उन विधायकों द्वारा चुनावी जनादेश का अपमान है, मतलब जो जो मेंबर हैं जो इलेक्टेड होकर जाते हैं, अब उनको एक लुभावना ऑफर दे दिया जाता है बी पार्टी के द्वारा, कहा जाता है कि आ जाइए हम आपको मंत्री पद दे देंगे या आपको यहाँ पर फाइनेंशियल प्रॉफिट हम प्रोवाइड करवाएंगे। तो ये जो ए पार्टी के जो मेंबर है यहाँ पर चले जाते हैं, तो यहाँ पर इनका जाना कहीं ना कहीं उन लोगों का अपमान है जिन्होंने इनको चुनकर भेजा हुआ है, तो जनता का एक अपमान हो जाता है यहाँ पर। काफी बढ़िया एक इशू, ये काफी बढ़िया एक पॉइंट जो मुझे लगा। एक्चुअल में ये जो प्रतिनिधि हैं ये हैं कौन, हमारा प्रतिनिधित्व करने तो गए हैं, ये हमारा प्रतिनिधित्व करने की बजाय अपना फायदा देखने लग जाते हैं और अपना फायदा देखते हुए किसी दूसरी पार्टी में वो स्थानांतरित हो जाते हैं, ट्रांसफर हो जाते हैं। तो ये सब सबसे ज्यादा गलत चीज है। अब सरकार के सामान्य कामकाज का प्रभाव, देखिए मैंने कहा ना नाइनटीन सिक्सटी, उन्नीस सौ साठ के दशक में विधायकों द्वारा लगातार बहुत बड़ी संख्या में, कह सकते हैं कि बहुत बार दल बदल की एक बैकग्राउंड हमें देखने को मिला था। और उस वक्त एक डायलॉग काफी ज्यादा प्रचलित हुआ था, आया राम गया राम वाला। अब यहां पर दल बदल के कारण सरकारों में अस्थिरता पैदा होने लगी, यानी सरकार स्टेबिलिटी तो रहेगी ना, कोई मेंबर यहां जा रहा है, कोई मेंबर वहां जा रहा है, कोई किसी ऑफर दे रहा है तो वो वहां जा रहा है, ये तो अपना बस फायदा देख रहे हैं, ये नहीं देख रहे जनता ने इनको चुन के भेजा हुआ है। तो अस्थिरता थी, तो यहां पर कहीं ना कहीं स्थिरता लाने की जरूरत थी, तो अस्थिरता पैदा हो गई थी और प्रशासन प्रभावित हो रहा था इससे। और इससे क्या हो, एक हॉर्स ट्रेडिंग को बढ़ावा मिलता है दल बदल से। देखिए दल बदल विधायकों को खरीद फरोख्त को भी बढ़ावा देता है, जो स्पष्ट रूप से लोकतांत्रिक व्यवस्था के जनादेश के खिलाफ माना जाता है। मतलब अब अगर दल बदल अगर कानून भी ना हो, इससे एक चीज समझना, कोई अगर यहाँ पर मेंबर दूसरी पार्टी में जाना चाहिए उसको आसानी से पैसे देकर खरीदा। अब यहाँ पर बीस की बात आ रही है, मतलब बीस की क्या टू थर्ड की बात आ रही है, तो काफी बड़ी संख्या हो जाती है। इतना तोड़ना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, लेकिन इंडिविजुअल को तोड़ना आसान होता है। वो आपने सुना है ना कि एक लकड़ी को तोड़ना आसान होता है, लेकिन लकड़ियों का गुच्छा को गुच्छे को तोड़ना मुश्किल हो जाता है। तो ये बात है यहाँ पर। अब केवल थोक बदल, ये देखिए ये काफी मतलब मानना पड़ेगा द हिंदू वालों ने क्या बात लिखी है यहाँ पर, अलो ओनली होलसेल डिफेक्शन, यानी यहाँ पर बात हो रही है, देखिए आप एक एक करके मत लेके जाइए, आप थोक के भाव लेके जाइए। यहाँ पर यह बात बोली गई है, यानी थोक दल बदल की अनुमति देता है, यानी दो थर्ड, यानी आप ग्रुप में लेके जाइए ना, आप एक एक करके। हम होलसेल में बात करते हैं, हम रिटेल के ऊपर बात नहीं करते। इन्होंने इकोनॉमिक का कॉन्सेप्ट इतना बढ़िया यहाँ पे डाला है कि होलसेल में लेके जाइए आप। होलसेल में जब आप जाते हैं कपड़ा लेने या फिर कोई भी चीज लेने लेके जाते हैं, तो आप, आप उनको होलसेल में क्या होता है कि पूरा बंडल ही दिया जाता है कि भाई हमें एक एक इंडिविजुअल की बात नहीं करते, आपको लेके जाना है तो माल एक साथ लेके जाइए इतना सारा।
यही बात यह बोली गई है। यहां पर यह होलसेल को बढ़ावा देता है, इंडिविजुअल को बढ़ावा नहीं देता है। अब उन्होंने चिंता जताई है कि यदि कोई राजनेता किसी पार्टी को छोड़ रहा है तो वह ऐसा कर सकता है, लेकिन उस अवधि के दौरान वो किसी नई पार्टी में कोई पद नहीं दिया जाना चाहिए, ये बात भी बोली है जो हमारे देश के Vice-President है वेंकैया नायडू जी, उनके द्वारा। अब सुझाव काफी बार इसके बारे में दिया गया। सबसे पहले चुनाव आयोग की बात करें तो उन्होंने बोला कि दल बदल के मामलों में एक निर्णायक, एक प्राधिकारी यानी कि एक डिसाइडिंग अथॉरिटी लाइए जो यहाँ पर डिसाइड करे इन मामलों को। काफी सारों ने बदलाव तर्क दिया कि जो राष्ट्रपति है, जो गवर्नर है, राष्ट्रपति यानी सेंट्रल लेवल पे, जो गवर्नर है वो स्टेट लेवल पे, दल बदल याचिकाओं पर सुनवाई उनको करनी चाहिए। सर्वोच्च न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट ने भी सुझाव दिया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि एक ट्रिब्यूनल की आप स्थापना करिए जहां पर एक रिटायर्ड जज वहां पर उसकी अध्यक्षता उनके हेड होंगे, जहां स्वतंत्र न्यायाधिकरण का गठन करना चाहिए ताकि, यानी कि एक ट्रिब्यूनल का गठन करना चाहिए ताकि दल बदल से जो भी मामले हैं उनको तेजी से और निष्पक्ष रूप से उनको निपटाया जा सके। और कुछ लोगों ने तो टिप्पणी की है इसके ऊपर कि आज की डेट में जो ये कानून है वो विफल यानी फेल हो चुका है और उसको हटाने हटाने तक की सिफारिश कर डाली है। जो हमारे देश के पूर्व उपराष्ट्रपति जो हामिद अंसारी थे, उन्होंने सुझाव दिया था कि जो आज की डेट में जो नो ये Anti-Defection Law है वो एक तरीके से सरकार को बचाने का प्रस्ताव है, यानी अविश्वास प्रस्ताव के मामले में सरकार इसको बचाने के लिए लागू करती है, ये उन्होंने कमेंट कर डाला है। अब आगे की राह क्या है? देखिए, मूल समस्या की उत्पत्ति अनिवार्य रूप से किसी राजनीतिक समस्या का कानूनी समाधान खोजने के प्रयास में ही निहित है। यदि सरकार में स्थिरता का कारण दल बदल के आधार पर सदस्यों के अयोग्य ठहराया जाना है, यानी कि आप सोच रहे हो कि दल बदल हम इसलिए लेके आ रहे हैं क्योंकि हमें सरकार को स्टेबलाइज करना है, तो आप सबसे पहले अपने इंटरनल मामलों को सुलझाइए ना कि क्यों वो आपकी पार्टी को छोड़कर जा रहे हैं। अब इसके ऊपर भी विवाद हो सकता है, इसके ऊपर भी डिबेट हो सकती है। किसी को लालच आ गया है तो वो लालच के मामले भी जा सकते हैं, तो वहां पर उसको समझाया तो नहीं जा सकता ना कि भाई बैठो हम आपको पैसे ज्यादा दे देंगे, तो ये सब चीजें तो नहीं हो सकती। अब भारतीय भारत में राजनीतिक दलों को नियंत्रण करने वाले कानून की बहुत ज्यादा जरूरत है। ये इस तरह के कानून में राजनीतिक दलों को आरटीआई के दायरे में लाना लाया जाना चाहिए। साथ ही पार्टी के जो भीतर जो लोकतंत्र है उसको मजबूत किया जाना चाहिए। तो ये तमाम चीजें अगर लागू होंगी, देखिए ये भी काफी ज्यादा डिबेटेबल इशू है, इसके ऊपर काम करना बहुत ज्यादा जरूरी है। Anti-Defection Law के अंदर कमियां हैं, जैसे होलसेल ही चले जाइए यहाँ पर आप, तो यहाँ पर उनके ऊपर बात करें तो अपनी कोई इच्छा से वोट नहीं कर सकते हैं, अपनी बात नहीं रख सकते हैं, अकाउंटेबिलिटी घटती है किसी की, तो ये सब चीजें ध्यान में रखनी चाहिए और इन सब चीजों को दूर किया जाना चाहिए। उम्मीद करता हूं कि आपको ये दलबदल विरोधी कानून आपको समझ में आ गया होगा, Anti-Defection Law, इसमें क्या कमियां थी इनके बारे में हमने डिस्कस कर लिया, कैसे इनको दूर किया जाएगा इनके बारे में हमने सुझाव को देखा है।
फिर, फिर से बता दूं, पीडीएफ के लिए आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ शेयर कर सकते हैं चैनल को एज वेल एज वीडियो को भी। Thank you for watching this video.